हेलो बच्चों, welcome to the YouTube channel of mgci, जहां पर आप लोग देख रहे हैं प्रतिज्ञा टेस्ट सीरीज के वीडियो सॉल्यूशंस। इस प्रतिज्ञा टेस्ट सीरीज में एफएलटी स्टार्ट हो चुके हैं। एफएलटी का आज थर्ड वाला पेपर था। I hope आप लोगों के टेस्ट पेपर्स बहुत अच्छे जा रहे होंगे। अब हम एनालिसिस करते हैं एफएलटी थर्ड के जूलॉजी वाले सेक्शन का। चलिए, सिलेबस में कंप्लीट सिलेबस है। Let's start with the question number 1। Question number 1 क्या कहता है? In mammalian kidney, Bowman's capsule occur in dash while loop of Henle are situated in dash. जैसा कि हम जानते हैं कि हम मैमल्स की किडनी में बोमेन्स कैप्सूल जो है वो कहाँ पर होता है? कॉर्टेक्स में होता है। और लूप ऑफ हेनले जो है वो कहाँ लोकेटेड होता है? मेड्यूला में होता है। ठीक है, तो हमारा आंसर आ गया यहाँ पर कॉर्टेक्स और मेड्यूला, वलकुट और मध्यांश। क्लियर है बच्चों ये? ठीक, चलिए अब नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर आते हैं। Diuresis is the condition characterized by. Diuresis ऐसी स्थिति है जिसमें, अब पहले हम रिकॉल कर लें कि डायूरेसिस क्या होता है। डायूरेसिस होता है increase in the loss of water. ठीक है, जब हमारी बॉडी से जल का नुकसान अत्यधिक हो जाता है उस कंडीशन को बोला जाता है डायूरेसिस। चलिए अब आंसर देखते हैं इसमें। Increase in urine volume, yes, urine volume बढ़ रहा है मतलब वाटर का नुकसान भी तो बढ़ रहा है ना हमारी बॉडी से। ठीक है, इंक्रीज इन ग्लूकोज एक्सक्रीशन, ये गलत हो जाएगा। ठीक है, डिक्रीज इन यूरिन वॉल्यूम, ये भी गलत है बच्चों। Decrease in electrolyte balance, electrolyte संतुलन में कमी, ये भी गलत है। तो हमारा आंसर आ गया यहाँ पर फर्स्ट, मूत्र के आयतन में वृद्धि, इस स्थिति को बोला जाता है डायूरेसिस। क्लियर है? चलिए 153 क्वेश्चन पर आते हैं। According to the sliding filament theory of muscular contraction, पेशी संकुचन के सर्पीय तंतु सिद्धांत के अनुसार, अब स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी में क्या होता है ये हमें देखना है। Actin binds ATP and breaks it apart as actin pulls against myosin. Actin ATP को बांधता है। क्या एक्टिन एटीपी को बांधता है? मायोसिन बांधता है एटीपी को। ठीक है, और इसे अलग करता है क्योंकि एक्टिन मायोसिन के विरुद्ध खींचता है। ये वाला स्टेटमेंट जो है वो गलत हो गया। Calcium ions are released from myosin as the filament slides by. जब तंतु फिसलते हैं तब कैल्शियम आयन मायोसिन से मुक्त होता है। कैल्शियम आयन तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से मुक्त होता है, मायोसिन से कहाँ मुक्त होता है? तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया। इस प्रक्रिया के दौरान मोटे और पतले तंतु की लंबाई नहीं बदलती है। The thick and thin filaments do not change the length during this process. Yes, जब यहाँ पर स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी होती है तब ओवरलैपिंग पोर्शन बढ़ता है आई बैंड का। आई बैंड की लेंथ में कोई कमी नहीं आती है, ठीक है, और ना ही ए बैंड की लेंथ में कोई डिफरेंस आता है। तो जैसे हमने ये बोला दिस इज एक्टिन और ये है मायोसिन, तो आई बैंड स्लाइड करता है, आई बैंड स्लाइड कर रहा है, कम थोड़ी हो रही है उसकी लंबाई, तो दोनों जो तंतु होते हैं उनकी लंबाई बराबर होती है, बस क्या घटता और बढ़ता है, ओवरलैपिंग जोन जो है वो बढ़ जाता है। क्लियर है बच्चों? तो इसलिए यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा इसमें सी। इस प्रक्रिया के दौरान जो मोटे और पतले तंतुओं की लंबाई होती है वह नहीं बदलती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। मैच द कॉलम, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन लगा होगा हमें ये। नेम ऑफ बोन्स को हमें मैच करना है। थोरेसिक, थोरेसिक कितनी होती है हमारे पास में? थोरेसिक होती है हमारे पास में बारह, मतलब ए का हो गया हमारे पास में थ्री, ठीक है। रिस्ट बोन कितनी होती है हमारे पास में? आठ, तो बी का हो गया अपने पास में यहाँ पर फर्स्ट। फिर फॉल्स रिब कितनी होती है अपने पास में? फॉल्स रिब होती है अपने पास में एट, नाइन और टेन पेयर, तो एट, नाइन और टेन पेयर यानी कि हो गया थ्री, तो इसका हो जाएगा हमारे पास में फोर। मेटाटार्सल कितने होते हैं हमारे पास में? मेटाटार्सल होते हैं हमारे पास में पांच, मतलब डी का हो जाएगा यहाँ पर सिक्स। स्कल में क्रेनियल और फेशियल बोन्स कितनी होती है? ये होती है बाईस, यानी कि ई का हो जाएगा हमारे पास में एट, सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री, वन, फोर, सिक्स और सेवन, तो थ्री, वन, फोर, सिक्स और सेवन, ये आ गया हमारा आंसर मैच द कॉलम का। क्लियर है बच्चों? तो सॉल्व हो गया हमारा ये क्वेश्चन। चलिए, which of the following describe correctly the homologous structure? Homologous structure को कौन सी चीज करेक्टली डिस्क्राइब करती है? अब मैंने आपको सिखाया था कि होमोलोगस ऑर्गन यानी कि जो समजात संरचनाएं होती हैं, ये जो समजात संरचनाएं हैं इनका ओरिजिन होता है सेम, यानी कि हमने यहां पर बना दिया है कि दे हैव सेम ओरिजिन, पर इनका जो फंक्शन होता है वो डिफरेंट होता है। एफ वन हो गया, एफ टू हो गया, एफ थ्री हो गया और एफ फोर हो गया। इस तरीके से हमें होमोलोगस और एनालॉगस ऑर्गन्स को याद रखना है। अगर यहाँ पर आप लोग एनालॉगस बनाना चाहेंगे तो एनालॉगस का क्या होगा? एनालॉगस में ओरिजिन होता है अलग अलग, ये ओ वन हो गया, ओ टू हो गया, ओ थ्री हो गया, ये ओ फोर हो गया, और यहाँ पर फंक्शन हो गया सबका सेम। तो ये होमोलोगस है और ये एनालॉगस है। अब फाइंड आउट करते हैं आंसर क्या होगा। देखिए, organs that have no function now but had an important function in ancestors, ऐसे अंग जिनका अब कोई अर्थ नहीं है किंतु पूर्वजों में उनका महत्वपूर्ण कार्य था। नहीं बच्चों, ये तो वेस्टिजियल ऑर्गन है। किसके बारे में बात हो रही है? ये वेस्टिजियल ऑर्गन की बात हो रही है। Organ appearing only in embryonic stage and disappearing later in the adult, वे अंग जो केवल भ्रूणीय अवस्था में दिखाई देते हैं और बाद में वयस्क में गायब हो जाते हैं। नहीं, ये तो एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस का यहाँ पर प्रमाण हो गया।
क्लियर है? Organ with anatomical similarity but performing different functions. Anatomical similarity but performing different type of functions. शारीरिक समानता वाले किंतु अलग-अलग कार्य करने वाले अंग, यही है हमारा आंसर। चलिए, organ with anatomical dissimilarity but performing same function. Anatomical dissimilarity पर सेम फंक्शन परफॉर्म करने वाले, तो ये तो हो जाएँगे हमारे एनालॉगस। और थर्ड वाला जो पॉइंट है ये शो कर रहा है हमारा होमोलोगस, यानी कि समजात अंग। क्लियर है? तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा बच्चों हमारा इसमें सी। क्लियर है? ठीक, चलिए आगे बढ़े अब अपन इसमें। Question number 156, the first organisms were, evolution के रिस्पेक्ट में पूछा गया है ये क्वेश्चन कि इवोल्यूशन के रिस्पेक्ट में सबसे पहले ऑर्गेनिजम्स कौन से थे? सबसे पहले ऑर्गेनिजम्स थे कीमोहेटरोट्रॉप, यानी कि रसायन विषमपोषी। रसायन विषमपोषी का अर्थ ये है कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो केमिकल का यूज करते थे, केमिकल पर डिपेंडेंट थे अपने फूड के लिए, जो डायरेक्टली केमिकल को खा रहे थे, ठीक है। और रसायन स्वपोषी का मतलब होता है जो केमिकल्स का यूज करके खुद के लिए भोजन का निर्माण कर रहे हैं। तो सबसे पहले वाले ऑर्गेनिजम्स कौन थे? सबसे पहले वाले थे कीमो हेटेरोट्रॉफ्स। क्लियर है बच्चों? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। Which of the following groups of animal belonging to the same phylum? एक जैसे फाइलम को बिलोंग करने वाले ऑर्गेनिजम्स कौन से हैं? देखें, अर्थवर्म, एनिलिडा, पिनवर्म जो है वो एस्केहेलमिन्थीस का, टेपवर्म गलत हो गया, प्रॉन, स्कॉर्पियो और लोकस्टा, यस ये है फाइलम आर्थ्रोपोडा। क्या आ गया हमारा answer? Sponge, sea anemone, sea anemone phylum Coelenterata का हो गया, स्टारफिश इकाइनोडर्मेटा का हो गया। मलेरियल पैरासाइट जो है ये तो एक टाइप का प्रोटोजोआ हो गया, अमीबा जो है और मस्कीटो, तो मस्कीटो तो अलग ही हो गया आर्थ्रोपोडा का, अमीबा जो है ये प्रोटोजोआ में आ गया, ठीक है, प्रोटिस्टा में आ गया ये। चलिए, तो यहाँ पर झींगा, बिच्छू और लॉकस्ट, प्रॉन, स्कॉर्पियन और लॉकस्टा, ये तीनों ऑर्गेनिजम्स जो है these belongs to the phylum Arthropoda. ठीक, चलिए एआरटी के बारे में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, assisted reproductive technologies. Assisted reproductive technologies, पहले तो याद कर लो कि ये किस काम में आती है। असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज जो है वो इनफर्टिलिटी को ठीक करने के काम में आती है। याद आ गया आप लोगों को, है ना, इनफर्टिलिटी को ठीक करने के काम में आती है। कौन कौन सी मेथड्स पढ़ी है अपन ने इसमें? टेस्ट ट्यूब बेबी है, फिर उसके बाद में आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन है, जिफ्ट है, गिफ्ट है, ये सब आता है। इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। चलो देखें। Include social awareness programs to educate people about the reproductive health and diseases. लोगों को जनन स्वास्थ्य और रोगों के बारे में शिक्षित करने के लिए सामाजिक जागरूकता कार्यक्रम में शामिल करना, नहीं नहीं, ये एआरटी का काम नहीं है। Include research organization working on the working on to produce new and more effective contraceptive. जन्म नियंत्रण के लिए नए व अधिक प्रभावी गर्भ निरोधकों के उत्पादन पर काम करना, ये भी एआरटी का काम नहीं है। गलत हो गया है ना।
Include a number of special technique which assist infertile couples to have children. कई विशेष तकनीकें शामिल करना जो बंध्य दंपत्ति को बच्चे पैदा करने में सहायता करती है। यस, बंध्य दंपत्ति को बच्चे पैदा करने में सहायता करती है, इनफर्टिलिटी को ट्रीट करने के लिए मेथड होती है। क्लियर है? ए आर टी, तो आंसर आ जाएगा हमारा इसमें सी। क्लियर? चलिए, which of the following STDs are not completely curable? कौन सी ऐसी एसटीडी है जो कंप्लीटली क्योरेबल नहीं है? ठीक है, अब हमें ये मालूम है कि जो वायरल एसटीडीज होती है वो वायरल एसटीडीज पूरी तरीके से ठीक नहीं की जा सकती, जिनका पूरी तरीके से इलाज नहीं हो सकता। तो अब वायरल एसटीडीज में कौन सी आ जाएगी? देखिए, क्लेमाइडियासिस, गोनोरिया, गोनोरिया तो बैक्टीरियल है, यहाँ से हट गया। सिफिलिस, ये भी बैक्टीरियल है, हट गया यहाँ से, ठीक है, सिफिलिस बैक्टीरियल है। एड्स, जेनाइटल हर्पीज और हेपेटाइटिस बी, ये तीनों जो हैं ये वायरल डिसीजेस हैं, वायरल एसटीडीज हैं जिन्हें ठीक नहीं किया जा सकता है, ये नॉन क्योरेबल होती है। क्लियर है बच्चों इतना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 160। Intensely lactating mother do not generally conceive due to, जो अत्यधिक स्तनपान कराने वाली माताएँ होती है आमतौर पर गर्भधारण नहीं कर पाती हैं। कहाँ से क्वेश्चन आया है ये? ये क्वेश्चन है बच्चों हमारा लैक्टेशनल एमेनोरिया का। और लैक्टेशनल एमेनोरिया में क्या होता है? जो हमारा जीटीएच होता है, इस जीटीएच को सप्रेस कर दिया जाता है, गोनाडोट्रोफिन हार्मोन को। देखें, suppression of gonadotrophins, hyper secretion of gonadotrophin, suppression of gamete transfer and suppression of fertilization. ठीक है, मतलब गोनाडोट्रोफिन का संदमन का कारण है, गोनाडोट्रोफिन के संदमन का कारण कौन है? प्रोलैक्टिन। क्योंकि जो अत्यधिक स्तनपान कराने वाली माता होगी उसमें प्रोलैक्टिन का प्रोडक्शन ज्यादा होगा, मिल्क का प्रोडक्शन ज्यादा करवाना है ना तो प्रोलैक्टिन ज्यादा होगा, और प्रोलैक्टिन जो है वो क्या करता है, जीटीएच को सप्रेस कर देगा। क्लियर है? तो प्रोलैक्टिन का काम होता है जीटीएच को सप्रेस कर देना। तो इसका आंसर हो जाएगा गोनाडोट्रोफिन के संदमन का कारण। गोनाडोट्रोफिन यहाँ पर संदमित हो जाता है, सप्रेस हो जाता है, जिसकी वजह से इंटेंसली लैक्टेटिंग मदर जो है वो, अ, कंसीव नहीं कर पाती है। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं अपन question number 161। Which of the following is correct? Homo erectus lived in East and Central Asia and used hides to protect their body. गलत है। हाइड्स को, हाइड्स का यूज करने वाले थे सबसे पहले निएंडरथल मैन, है ना। फिर agriculture came around 18,000 years back, no agriculture came around 10,000 year back. कृषि की उत्पत्ति 10,000 वर्ष पूर्व हुई थी।
The skull of modern human resembles more closely to the baby chimpanzee than to that of adult chimpanzee. आधुनिक मानव की खोपड़ी वयस्क चिंपांजी की तुलना में शिशु चिंपांजी से अधिक मिलती है। यस, इवोल्यूशन में जहाँ ह्यूमन इवोल्यूशन दिया हुआ है बच्चों, ह्यूमन इवोल्यूशन में पीछे की तरफ में स्ट्रक्चर दिया हुआ है। Comparison between the skull of adult human with the baby chimpanzee and adult chimpanzee, तो उसमें नीचे की तरफ में पॉइंट लिखा भी हुआ है कि अडल्ट ह्यूमन का जो स्कल होता है वो रिजेंबल करता है with the skull of the baby chimpanzee. Clear है बच्चों? तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? आंसर आ जाएगा हमारा सी। क्लियर? ठीक, चलिए next, select the incorrect match from the given option. अब इन ऑप्शंस में से हमें इनकरेक्ट मैच जो है वो फाइंड आउट करना है। Homo habilis, their brain capacity were between 650 to 800 CC, hold पर रखते हैं। Homo erectus, its fossil was discovered in Java in 1891, ठीक है। Neanderthal man, they used hides to protect their body and buried their dead body. Ramapithecus arose in Africa and moved across the continents and developed into distinct races. Clear है? तो देखिए बच्चों, इसमें आंसर क्या होगा हमारा? होमो हैबिलिस की ब्रेन कैपेसिटी सही है बिल्कुल। Homo erectus, they were also called as the Java ape man. Neanderthal man सबसे सभ्य मानव इनको माना जाता था, पर रामापिथेकस जो है वो अफ्रीका में नहीं आए थे, ये गलत इंफॉर्मेशन है। And moved across the continent and developed into distinct races, नहीं, ये महाद्वीपों में चले गए थे और अलग-अलग नस्लों में विकसित हुए थे, ये पॉइंट गलत है। तो हमारा जो इनकरेक्ट वाला ऑप्शन है ये कौन सा हो जाएगा हमारा? डी। रामापिथेकस के बारे में जो इंफॉर्मेशन दी हुई है वो इंफॉर्मेशन गलत है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। This portal system is present in frog. कोई सा पोर्टल सिस्टम फ्रॉग में प्रेजेंट है but it is absent in rabbit, और वो रैबिट में एब्सेंट है। रैबिट क्या है बच्चों? रैबिट है मैमल। अब ऐसा कौन सा पोर्टल सिस्टम है जो फ्रॉग में प्रेजेंट है पर मैमल में एब्सेंट है? आंसर हम लिख सकते हैं इसमें, that is renal portal system. ठीक है, रीनल पोर्टल सिस्टम फ्रॉग में प्रेजेंट है पर रैबिट में एब्सेंट है। हेपेटिक तो दोनों में ही प्रेजेंट है। तो बच्चों आंसर क्या आ गया अपना? सो सिंपल, वृक्क निवाहिका तंत्र, renal portal system present in frog but absent in mammals. ठीक, चलिए, A figure given below shows the mechanism of breathing. Identify the stage X. अब ये जो हमारा फिगर है ये हमको ब्रीदिंग का मैकेनिज्म बता रहा है। हमें एक्स स्टेज का पता लगाना है कि वो कौन सी है। ठीक, अब देखिए जरा, यहाँ देखिए रिब्स और स्टर्नम वाला जो एरो है वो ऊपर की तरफ में जा रहा है, मतलब रिब्स और स्टर्नम ऊपर की तरफ में उठ रहे हैं, अपवर्ड उठ रहे हैं। डायफ्राम नीचे की तरफ में जा रहा है। अभी डायफ्राम कैसा है? फ्लैट है। ठीक है, तो डायफ्राम जो है वो, सॉरी, अभी डायफ्राम कैसा है? इस तरीके का है, तो डायफ्राम जो है वो ऐसा हो जाएगा। ठीक है, फ्लैट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो नीचे की तरफ में जा रहा है।
ये वाला जो वॉल्यूम है वो कैसा होगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो वॉल्यूम ऑफ थोरैक्स जो है वो इंक्रीज हो रहा है। तो वॉल्यूम ऑफ थोरैक्स कब बढ़ता है? वॉल्यूम ऑफ थोरैक्स बढ़ता है at the time of inspiration. कब बढ़ता है? इंस्पायरेशन के समय पर। तो ये जो पूरा डायग्राम है ये हमें शो कर रहा है कि यहाँ पर इंस्पायरेशन हो रहा है। क्लियर? कैसे पता लगाया हमने कि रिब्स और स्टर्नम ऐसे एरो दिखा रहा है, मतलब अपवर्ड और आउटवर्ड मूव कर रहे हैं। डायफ्राम जो है वो डोम शेप से फ्लैट होता जा रहा है, मतलब हमारा जो एंटीरियर पोस्टीरियर वॉल्यूम है, ये एंटीरियर पोस्टीरियर वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाएगा। एंटीरियर पोस्टीरियर वॉल्यूम अगर बढ़ेगा तो मतलब प्रेशर कम हो जाएगा। प्रेशर कम होना कितना, नेगेटिव में चला जाना इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर का, क्या शो करता है? इंस्पायरेशन। तो आंसर आ गया हमारा यहाँ पर इंस्पायरेशन, और ए की जगह पर हो जाएगा यहाँ पर रेज्ड, बी की जगह पर हो जाएगा यहाँ पर volume of thoracic cavities also increases, और सी की जगह पर हो जाएगा यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टेड। तो our answer will be D. ठीक, क्या होगा हमारा आंसर बच्चों? डी। इंस्पायरेशन ऊपर उठेगा, फिर उसके बाद में वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाएगा और डोम शेप से यहाँ पर ये फ्लैट हो जाएगा, यानी कि डायफ्राम हो गया कॉन्ट्रैक्ट। क्लियर? चलिए now question number 165, functional residual capacity in human is the amount of air. Functional residual capacity क्या होता है ये पूछा गया है हमें। तो एफआरसी क्या होता है? The amount of air which remains in the lungs after normal expiration. तो नॉर्मल एक्सपायरेशन करना मतलब टीवी बाहर निकालना। तो टीवी के बाद में हमारी बॉडी में ईआरवी भी बचा रहता है और आरवी भी बचा रहता है। अब इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन अपन सर्च करते हैं। That can be filled in the lungs by forceful inspiration, ये नहीं है। जिसे बलपूर्वक अंतः श्वसन द्वारा फेफड़ों में भरा जाए, ये बिल्कुल गलत है। जिसे बलपूर्वक निःश्वसन के पश्चात बाहर निकाला जाता है, that can be breathed out after forceful expiration. Forceful expiration के द्वारा इसे नहीं निकाला जाता। That remains in the lungs after normal expiration. Yes, जैसा हमने फॉर्मूला लिखा है उसके अकॉर्डिंग ये स्टेटमेंट वही कहता है कि जो सामान्य निःश्वसन के पश्चात फेफड़ों में शेष बच जाती है, यानी कि वो भी बचेगी जिसे हम फोर्सफुली एक्सपायर कर सकते हैं, और वो भी रिमेनिंग रहेगी जो हमेशा हमारे लंग्स में रहती है, जिसे कहा जाता है रेसिडुअल वॉल्यूम। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बच्चों सी। क्लियर? चलिए अब नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 166 पर। If a person is suffering from emphysema, emphysema से जो पर्सन सफर, सफर करता है तो उस पर्सन की एल्वियोलाई का जो सरफेस एरिया होता है वो डैमेज हो जाता है, ये तो हमें याद है, है ना। चलिए देखें, ब्रोंकियोल्स आर फाउंड डैमेज, श्वसनिकाएं क्षतिग्रस्त हो जाती है, बिल्कुल गलत है। Alveolar walls are found damaged, कुपिकाओं की भित्ति क्षतिग्रस्त हो जाती है, ये सही है। The plasma membrane are found damage, plasma membrane का कोई लेना देना नहीं है यहाँ पर। रेस्पिरेटरी मसल्स का भी यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? एल्वियोलर वॉल्स, कुपिकाओं की भित्ति क्षतिग्रस्त हो जाती है।
अब नेक्स्ट चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 167 पर। Which of the following statement best defines artery? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो आर्टरीज को बेस्ट तरीके से डिफाइन करता है? देखिए बच्चों, जो हमें याद है उसे अपन थोड़ा सा रिकॉल करते हैं। आर्टरीज वो होती हैं जो ब्लड को हार्ट से दूर लेकर जाती हैं और वेन्स वो होती हैं जो ब्लड को हार्ट के पास लेकर आती हैं। ठीक है, तो it carries the blood from visceral organs to another visceral organs, ये गलत है। एक दैहिक अंग से दूसरे दैहिक अंग तक नहीं लेकर जाती है। It carries oxygenated blood to the different organs, ये सही है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी कि ऑक्सीजनेट रक्त को दूसरे अंगों तक लेकर जाती है, पर पल्मोनरी आर्टरी तो एक एक्सेप्शन है, वो तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से लंग्स तक लेकर जाती है, तो इसलिए ये वाला जो स्टेटमेंट है वो भी गलत हो गया। It carries the blood away from the heart to the different organs, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है जहां पर कोई एक्सेप्शन लागू नहीं होता कि आर्टरी वो होती है जो ब्लड को हार्ट से दूर लेकर जाती है और वेन्स वो होती हैं जो ब्लड को हार्ट के पास लेकर आती हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है या फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है। क्लियर है बच्चों? तो आंसर हो जाएगा इसका सी। क्लियर? यह रक्त को हृदय से दूर विभिन्न अंगों तक लेकर जाती है। ठीक है, चलिए next question, question number 168, which is correct route through which the pulse making impulse travels in the heart. अब हमें यहाँ पर स्पंदनकारी आवेग का सही मार्ग बताना है। स्पंदनकारी आवेग का सही मार्ग हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, हम पहले याद करके देख लें। ऐसे नोड, ऐसे नोड से जाता है वो एवी नोड, एवी नोड से वो जाता है एवी बंडल, एवी बंडल से बंडल ऑफ हिज और बंडल ऑफ हिज से पुरकिंजे फाइबर्स। अब फाइंड आउट करते हैं हम सही आंसर। सबसे पहले एसए नोड और एसए नोड इसमें दिया हुआ है। एसए नोड ये हमारा करेक्ट आंसर हो सकता है या फिर डी। फिर एवी नोड यहाँ दिया हुआ है परकिंजे फाइबर, आ गया हमारा सही आंसर है ना। SA node, AV node, bundle of His, Purkinje fibres. तो हमारे 168 वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए। ठीक, चलिए now question number 169, the first heart sound that is lub coincides with which wave of ECG? First heart sound lub जो है वो किसकी वजह से आता है? By the closure of bicuspid and tricuspid valve. ठीक है, और बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व के साथ में जो क्लोजर होता है वो कब होता है? वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के समय पर। During the initiation of ventricular contraction first heart sound आता है, that is called as lub. और during the ending of ventricular contraction second heart sound आता है, that is called as the dub. तो इनिशिएशन कहाँ से स्टार्ट होता है वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन का? ईसीजी में क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है। तो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स में कौन सी वेव कॉन्साइड करेगी? आर वेव कॉन्साइड करेगी with the ventricular contraction, that is with the first heart sound lub. ठीक, चलिए अब आ जाते हैं अपन with the question number 170।
During systemic circulation blood leaves dash and dash. Systemic circulation में ब्लड किसको लीव करता है? देखो, दैहिक परिसंचरण के दौरान रक्त डैश को छोड़ता है, वह डैश में जाता है। अब किसको छोड़ता है? लेफ्ट वेंट्रिकल को छोड़ता है। आंसर ए भी हो सकता है और डी भी हो सकता है। और लेफ्ट वेंट्रिकल को छोड़कर goes directly into the aorta. तो ये हमारा आंसर आ गया कि जब हम सिस्टेमिक सर्कुलेशन की बात करते हैं तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल को रिलीज करता है और लेफ्ट वेंट्रिकल से डायरेक्टली किसमें एंटर हो जाता है? वो अयोटा में एंटर हो जाता है। तो बाएँ निलय से वो सीधे महाधमनी में चला जाता है, यानी कि अयोटा में चला जाएगा। तो हमारे 170 वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए। चलिए अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 171 पर। सिलेक्ट द करेक्ट मैच। हमें कॉलम 1 और कॉलम 2 में मैच करना है। फॉल इन जीएफआर, जैसे ही हमारी बॉडी का जीएफआर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जो है वो घटता है, यानी कि ब्लड का वॉल्यूम कम हुआ होगा, ब्लड का प्रेशर कम हुआ होगा, तब जाकर जीएफआर जो है वो घटा होगा। तो जीएफआर अगर कम होता है तो क्या होता है? It activates the JG cells. ये जेजी सेल्स को एक्टिवेट कर देता है और जेजी सेल्स को एक्टिवेट करने के बाद में रेनिन रिलीज होता है। एंजियोटेंसिन सेकेंड ये क्या करवाता है? Angiotensin second increases the glomerular blood pressure and thereby the GFR. Angiotensin second is a powerful vasoconstrictor, जिसकी वजह से ये ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर को बढ़ा देगा और जीएफआर जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, मतलब सेकंड वाले का हो जाएगा बी। अब रेनिन जो है ये क्या करवाता है? Renin it helps in the conversion of angiotensinogen to the angiotensin 1, ठीक है। तो it carries out the conversion of angiotensinogen in the liver to angiotensin 1। तो यहाँ पर थर्ड का हो जाएगा थर्ड। फिर aldosterone, aldosterone is a type of a mineralocorticoid. अब मिनरलोकॉर्टिकॉइड अगर ये है तो एल्डोस्टेरॉन जो है वो आयंस के रीअब्जॉर्प्शन में हेल्प करवाएगा। तो it causes reabsorption of sodium and water from the distal part of tubule. यहाँ किसकी बात हो रही है? डीसीटी की बात हो रही है। तो डिस्टल पार्ट से यानी कि डीसीटी से ये आयंस का और वाटर का रीअब्जॉर्प्शन करवाता है। This also leads to an increase in blood pressure and thereby GFR. और ये वाटर का और आयंस का रीअब्जॉर्प्शन करवा के जीएफआर को इंक्रीज करने में भी हेल्प करता है। फिर an excessive loss of fluid from the body, अगर हमारी बॉडी से बहुत ज्यादा फ्लूइड लॉस हो रहा है, डिहाइड्रेशन बहुत ज्यादा हो गया है, तो ये एक्टिवेट करता है ऑस्मोरिसेप्टर्स को which are located in our hypothalamus. और हाइपोथैलेमस में जो लोकेटेड ऑस्मोरिसेप्टर्स हैं ये रिलीज करवाते हैं एडीएच, एंटी डायूरेटिक हार्मोन। और जो एंटी डायूरेटिक हार्मोन है वो नेफ्रॉन का जो लास्ट वाला पार्ट होता है डीसीटी, उससे जो एसोसिएटेड होता है सीडी, तो सीडी से वाटर के रीअब्जॉर्प्शन में हेल्प करवाते हैं, जिसकी वजह से ह्यूमन यूरिन कैसा बनता है, हाइपरटोनिक बनता है। तो बच्चों ये क्वेश्चन हो गया हमारा सॉल्व। यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा ए। ए का हो जाएगा फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड, डी का फोर्थ एंड ई का फिफ्थ। क्लियर है? तो आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पर ए। क्लियर?
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which part is capable of reabsorption of HCO3 negative and selective secretion of hydrogen and potassium ions and ammonia to maintain the pH and sodium potassium balance in the blood? कौन सा भाग HCO3 नेगेटिव के पुनः अवशोषण और हाइड्रोजन पोटेशियम अमोनिया के स्रावण में सक्षम है, जिससे पीएच और सोडियम पोटेशियम का संतुलन रक्त में बना रहे? किस पार्ट की बात हो रही है यहाँ पर? देखो, ये जो सारा हमको डेटा दिया हुआ है, ये या तो पीसीटी की बात हो रही है या फिर डीसीटी की बात हो रही है, है ना। अब मैच करके देखते हैं हम यहाँ पर। देखिए कौन सा पार्ट यहाँ पर पीसीटी शो कर रहा है, ये है बोमेन्स कैप्सूल। बोमेन्स कैप्सूल के बाद में ये पीसीटी है, तो पीसीटी जो है वो सिक्स्थ नंबर का हमें पीसीटी दिखाई दे रहा है। फिर उसके बाद में ये वाला जो पोर्शन है ये है हमारा डीसीटी, ठीक है। डीसीटी हमें सेवेंथ नंबर में दिखाई दे रहा है। मैच करके देखें, यहाँ पर हमारा आंसर आ गया है सेवेंथ नंबर, ठीक है, डी ऑप्शन है। और यहाँ पर ये डिस्क्रिप्शन किसके बारे में दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन यहाँ पर डीसीटी के बारे में दिया हुआ है। क्लियर है? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था बच्चों ये। बढ़ते हैं आगे हम, question number 173। Refer the following figure and answer the question. Fusion of which of the following bones, 1 to 6 number में बोन्स दी हुई है, responsible for the formation of coxal bones. Coxal bones के फॉर्मेशन के लिए कौन सी तीन बोन्स का फ्यूजन रिक्वायर्ड है? इलियम, इस्चियम और प्यूबिस। जानते हैं हम ये इलियम, इस्चियम और प्यूबिस जो है ये तीनों मिलकर वन कॉक्सल बोन बनाती है। और कॉक्सल बोन जो है this is the part of the pelvic girdle. ये किसका हिस्सा है? पेल्विक गर्डल का, जिसे हिंदी में कहा जाता है श्रोणी मेखला। तो ये श्रोणी मेखला का हिस्सा है। अब देखें यहाँ पर कौन सी बोन्स है, यहाँ पर देखिए तो ये हो जाएगी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो है ये है हमारी इलियम, इस्चियम एंड प्यूबिस। ये तीनों मिलकर जो है वो यहाँ पर फ्यूज हो जाती है और फ्यूज होने के बाद में कॉक्सल बोन्स का फॉर्मेशन करती है। क्लियर? चलिए let's move towards question number 174. What is correct order that a motor nerve impulse travels when triggering a muscle contraction? पेशी संकुचन को ट्रिगर करने के लिए चालक तंत्रिका आवेग के संचरण का सही क्रम बताइए। ठीक है, तो अब अपन देखते हैं सही क्रम क्या होगा। मोटर न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन जो है वो सिग्नल लेकर आता है, वो सिग्नल जाता है सिनेप्टिक क्लेफ्ट पर सबसे पहले। ठीक है, सिनेप्टिक क्लेफ्ट मतलब the space which is present between the motor neuron and the muscle, उसको अपन बोलते हैं सिनेप्टिक क्लेफ्ट। फिर उसके बाद में सिनेप्टिक क्लेफ्ट से मसल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर जाएगा। मसल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नाम क्या है बच्चों? सार्कोलेमा। फिर सार्कोलेमा से कहाँ जाएगा? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से क्या रिलीज होगा? Calcium ion, because sarcoplasmic reticulum is the store house of calcium ion.
जैसे ही कैल्शियम आयन सार्कोप्लाज्म में आ जाएगा तो ट्रोपोनिन इस कैल्शियम आयन के साथ में जुड़ जाएगा और ट्रोपोनिन एक्टिव साइट से रिमूव हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा हमारा ए कि चालक तंत्रिका, चालक तंत्रिका सिग्नल लेकर जाएगी सिनेप्टिक दरार, फिर सिनेप्टिक दरार से sarcolemma, sarcoplasmic reticulum, calcium ion और ट्रोपोनिन। तो आंसर आ जाएगा बच्चों हमारा A. Clear? Next, which of the following event is involved in the transfer of information across a chemical synapse? Chemical synapse के थ्रू अगर हमें इंफॉर्मेशन जो है वो पहुंचानी है तो कौन रिस्पॉन्सिबल है? निम्न में से कौन सी घटना रासायनिक युग्मना, युग्मानुबंध से सूचना के स्थानांतरण में सम्मिलित है? देखते हैं। Neurotransmitter bind to the post synaptic receptors. Neurotransmitters जो सिक्रीट होते हैं उनके रिसेप्टर्स जो हैं वो पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट होते हैं। अगर पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर रिसेप्टर प्रेजेंट होंगे तो न्यूरोट्रांसमीटर बाइंड होगा, और अगर रिसेप्टर्स नहीं होंगे तो न्यूरोट्रांसमीटर बाइंड नहीं होगा। ठीक है, तो ये वाला स्टेटमेंट तो सही है, ये इन्वॉल्व होता है for the transfer of information. Calcium channel opens in the pre synaptic region, ये भी बिल्कुल सही है। कैल्शियम चैनल ओपन होते हैं जिसकी वजह से कैल्शियम का इन्फ्लक्स होता है, और कैल्शियम के इन्फ्लक्स के बाद में जो सिनेप्टिक वेसिकल्स होते हैं उनमें मूवमेंट चालू होता है और सिनेप्टिक वेसिकल फिर एक्सोसाइटोसिस के थ्रू न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज कर देंगे। ठीक है, ये भी पढ़ा है हमने। Ion channels open in post synaptic membrane, ion channel पश्च सिनेप्टिक क्षेत्र में खुलते हैं। ठीक है, आयन चैनल्स पश्च सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर खुलते हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि जब सिनेप्टिक क्लेफ्ट में न्यूरोट्रांसमीटर आ जाएगा, न्यूरोट्रांसमीटर के जो रिसेप्टर्स होंगे वो न्यूरोट्रांसमीटर को जब होल्ड कर लेंगे तब मेम्ब्रेन का सरफेस डीपोलराइज हो जाएगा, और डीपोलराइज होने पर क्या होगा, जो बाहर की तरफ के सोडियम आयंस होंगे वो अंदर चले जाएँगे और अंदर की तरफ में पॉजिटिव चार्ज जो है वो प्रीडोमिनेटिंग हो जाएगा, और इस कंडीशन को अपन बोलते हैं डीपोलराइजेशन। क्लियर है? ठीक, तो ये वाला स्टेटमेंट भी सही है। फिर direct flow of ions from one neuron to the next, नहीं, केमिकल साइनैप्स में इस तरीके का यहाँ पर कोई भी स्टेटमेंट नहीं होगा कि आयंस के थ्रू, यहाँ अपने को इंफॉर्मेशन क्या दी जा रही है केमिकल साइनैप्स की, और यहाँ क्या बोल रहा है कि आयंस के थ्रू डायरेक्ट फ्लो हो जाएगा, आयंस के थ्रू थोड़ी होगा, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में आयन का सीधा प्रवाह। केमिकल साइनैप्स में आयन इन्वॉल्व नहीं होगा, केमिकल इन्वॉल्व होगा, और केमिकल कौन सा, न्यूरोट्रांसमीटर। तो स्टेटमेंट वन, टू और थ्री, ये स्टेटमेंट हमारे सही है। ठीक है बच्चों, During the transmission of nerve impulse through a nerve fiber, the potential on inner side of plasma membrane has which type of electric charge? तंत्रिका तंतुओं के माध्यम से तंत्रिका आवेग के संचरण के दौरान प्लाज्मा झिल्ली के भीतरी भाग के विभव में किस प्रकार का विद्युत आवेश होता है? ठीक है, अब क्या पूछा गया है यहाँ पर कि जब नर्व इंपल्स का ट्रांसमिशन होता है तो ट्रांसमिशन में अंदर की तरफ में पोटेंशियल कैसा होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में अंदर की तरफ में पोटेंशियल जो है वो कैसा होता है। तो अंदर की तरफ में पहले तो नेगेटिव होता है, फिर जब डीपोलराइजेशन हो जाएगा तब अंदर की तरफ पॉजिटिव हो जाएगा, बाहर की तरफ नेगेटिव हो जाएगा। जब रीपोलराइजेशन हो जाएगा तब अंदर वापस नेगेटिव और बाहर वापस पॉजिटिव हो जाएगा। देखिए जरा आंसर कौन सा मैच हो रहा है, first positive then negative, again back to positive. Positive तो होता नहीं है, ठीक है, first negative then positive, again back to negative. यही हमने देखा, पहले नेगेटिव होगा फिर उसके बाद में पॉजिटिव हो जाएगा, फिर उसके बाद में दोबारा कैसा हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो बच्चों आंसर क्या होगा हमारा, बी, पहले ऋणात्मक फिर धनात्मक फिर से ऋणात्मक। पहले ऋणात्मक जब रेस्टिंग स्टेज पर होगी मेम्ब्रेन, फिर उसके बाद में धनात्मक कब होगा, जब एक्शन पोटेंशियल जनरेट कर लेगी डिपोलराइजेशन के समय पर। दोबारा से ऋणात्मक यानी कि नेगेटिव कब होगा, जब मेम्ब्रेन का रिपोलराइजेशन यानी कि पुनर्ध्रुवीकरण जब होगा तब यहाँ पर हो जाएगा अंदर वाला सरफेस नेगेटिव। क्लियर है? चलिए next question, ureter of male frog contains. Male frog के यूरेटर में क्या चीजें प्रेजेंट होती है? तो मेल फ्रॉग का जो यूरेटर है this is called as urinogenital tract. ये ट्रैक्ट है जिसके थ्रू यूरिन और स्पर्म दोनों बॉडी के बाहर निकलते हैं। तो नर मेंढक की मूत्र वाहिनी ले जाती है मूत्र और शुक्राणु यानी कि यूरिन और स्पर्म्स दोनों कैरी करती है, इसलिए उनके यूरेटर को बोला जाता है यूरिनोजेनाइटल डक्ट या फिर यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट। तो आंसर हो जाएगा हमारा इसमें D, urine and sperm both. चलिए, in frog during hibernation and aestivation the metabolic rate is. मेंढक में शीत समाधि और ग्रीष्म समाधि में उपापचयी दर क्या होती है? जब मेंढक यानी कि फ्रॉग जो है वो सीजनल स्लीप्स में चला जाता है तो सीजनल स्लीप्स गर्मी के मौसम में तो जिंदा नहीं रह सकता, एक्सट्रीम ठंड में भी जिंदा नहीं रह सकता, उतना ही मेटाबॉलिज्म करता है जितने की हेल्प से वो जिंदा रह सके। तो मेटाबॉलिज्म की रेट कितनी हो जाएगी? मिनिमम। मैक्सिमम अगर करेगा तो उसे फूड के लिए बाहर जाना पड़ेगा, तो वो उतना ही भोजन खर्च करेगा, उतनी ही एनर्जी बनाएगा जितनी कि उसको जिंदा रहने के लिए जरूरत है। तो मेटाबॉलिक रेट कितनी होगी उसकी? मिनिमम यानी कि न्यूनतम। क्लियर?
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। द फ्रॉग टंग इज, ये हम बहुत बार पढ़ चुके हैं बच्चों। फ्रॉग की टंग बाइफर्केटेड होती है, अग्र सिरे पर द्विपालित होती है, bifurcated at the anterior tip. Clear? Next, frog has no neck, if it would have present then. अब फ्रॉग के पास में नेक नहीं होती है, मेंढक में ग्रीवा नहीं होती है, अगर उपस्थित होती तो क्या होता? मेंढक के पास में अगर नेक होती तो वो ठीक तरीके से जंप नहीं लगा सकता था, ठीक है। नेक अगर होती तो उसको बैलेंस करना पड़ता उसकी बॉडी को, तो नेक नहीं है तो वो ठीक तरीके से जंप लगा सकता है। देखें, स्विम्ड इजीली इन वाटर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। सॉलोड इट्स प्रे इजीली, अपने शिकार को आसानी से निगल सकता है। Breathe easily by floating on the water surface, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। Been unable to leap and on land easily, भूमि पर आसानी से छलांग लगाने में असक्षम होता अगर फ्रॉग के पास में गर्दन होती तो। और फ्रॉग के पास में गर्दन नहीं है इसलिए वो भूमि पर आसानी से छलांग लगा सकता है। क्लियर है? चलिए अब क्वेश्चन नंबर 181, which of the following statement are true और फॉल्स? इनमें से कौन से कथन सही और गलत है? The blood transport CO2 comparatively easily because of its higher solubility. इसकी उच्च विलेयता के कारण रक्त CO2 को अपेक्षाकृत आसानी से परिवाहित करता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि CO2 का जो सॉल्युबिलिटी फैक्टर होता है वो 25 टाइम्स ज्यादा होता है देन दी ऑक्सीजन। तो जो गैस जितनी ज्यादा सॉल्युबल होती है उस गैस का डिफ्यूजन उतना ज्यादा तेजी से होता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है बच्चों, हमने टिक लगा लिया यहाँ पर, फर्स्ट है ये। Approximately 8 to 9% of CO2 is transported being dissolved in the plasma of blood. No, 8 to 9% थोड़ी होता है, कितना होता है? सिर्फ 7% होता है। तो लगभग 8 टू 9% CO2 का रक्त प्लाज्मा में घुलकर परिवहन होता है, नहीं, 7% CO2 का रक्त प्लाज्मा में घुलकर परिवहन होता है। The carbon dioxide produced by the tissue diffuses passively into the blood stream and passes into red blood corpuscles and react with the water to form HCO3. Carbon dioxide जो टिश्यूज से प्रोड्यूस होती है वो पैसिवली डिफ्यूज हो जाती है ब्लड स्ट्रीम में, और ब्लड स्ट्रीम से कहाँ चली जाती है? आरबीसी में। और आरबीसी में वो जाकर रिएक्ट करती है किसके साथ में? वाटर के साथ में, और बनाती है H2CO3। ये तो बिल्कुल सही है, है ना। तो ऊतकों द्वारा उत्पादित CO2 रक्त प्रवाह में निष्क्रिय रूप से विसरित होती है और आरबीसी में प्रवेश करती है। आरबीसी में उपस्थित होता है जल, जल के साथ क्रिया करके H2CO3 बनाती है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है।
Oxyhaemoglobin of the erythrocyte is basic, no, oxyhaemoglobin basic नहीं होता है, क्षारीय नहीं होता है, ये एसिडिक होता है। क्लियर है? फिर the chloride ion diffuse from plasma into the erythrocytes to maintain the ionic balance. आयनिक संतुलन को बनाए रखने के लिए क्लोराइड आयन प्लाज्मा से एरिथ्रोसाइट में विसरित होते हैं, बिल्कुल सही है। ये कब की बात हो रही है? जब हम CO2 का ट्रांसपोर्टेशन देखते हैं तब बाहर से क्लोराइड आयन जो है वो विसरित होकर आरबीसी में चले जाते हैं और इस घटना को कहा जाता है क्लोराइड शिफ्ट। इस घटना को कहा जाता है हैम्बर्जर्स फिनोमिना। ठीक है, तो हमारा जो लास्ट वाला स्टेटमेंट है वो भी सही है। तो हमारा ए फर्स्ट वाला, थर्ड वाला और फिफ्थ वाला स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ जो है वो करेक्ट है, सेकंड और फोर्थ जो है वो असत्य है। तो आंसर आ गया हमारा बच्चों ए। क्लियर है? ठीक, चलिए अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 182। Which of the following statements are correct? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है? The function of organ और organ system in our body must be coordinated to maintain the homeostasis. बिल्कुल सही है। हमारे शरीर में जैव स्थिरता या होम्योस्टेसिस बनाने के लिए अंग और अंग तंत्रों के कार्य में समन्वय होना आवश्यक है, बिल्कुल सही। Vertebrates have more developed neural system, बिल्कुल सही। कशेरुकियों में अधिक विकसित तंत्रिका तंत्र पाया जाता है। The cell body contains cytoplasm with typical cell organelle and certain granular bodies called as Nissl's granule. कोशिका काय में कोशिका द्रव्य और प्रारूपिक कोशिकांग यानी कि टिपिकल सेल ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होते हैं और उनमें विशेष दानेदार अंगक जिसे निसल्स ग्रैन्यूल्स कहा जाता है पाए जाते हैं। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Axon is a long fibre, एक लंबा तंतु होता है। The distal end of which is branched, जिसका दूरस्थ सिर, सिरा शाखित होता है, बिल्कुल सही। एक्सॉन इस तरीके से एलोंगेटेड फाइबर है जिसका लास्ट वाला जो एंड है वो कैसा होता है, ब्रांच्ड होता है, और ब्रांच्ड होने के साथ साथ में एंड पर ये सोलन भी होता है, फूला हुआ भी होता है। Each branch terminates as a bulb-like structure called a synaptic knob which possesses synaptic bulb. ठीक है, इनमें क्या प्रेजेंट होते हैं, सिनेप्टिक बल्ब। प्रत्येक शाखा का अंतिम छोर लड़ीनुमा संरचना होती है जिसे सिनेप्टिक नॉब कहा जाता है, जिसमें सिनेप्टिक पुटिकाएं होती हैं। ठीक है, तो ये भी हो गया हमारा, ये वाला स्टेटमेंट जो है ये भी करेक्ट है। सिनेप्टिक वेसिकल्स होते हैं containing the chemicals called as neurotransmitter, और इनमें न्यूरोट्रांसमीटर्स जो है वो पाया जाता है। तो ये वाला स्टेटमेंट जो है ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन में हमारे सारे स्टेटमेंट सही हैं, तो ऑल ऑफ द अबव जो है वो इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर?
चलिए question number 183, assertion reason. The chemical synapse are more in our system than electrical synapse. हमारी बॉडी में इलेक्ट्रिकल साइनैप्स जो है वो कम है और केमिकल साइनैप्स ज्यादा है। हमारी एनसीईआरटी भी यही कहती है, electrical synapses are rare in our system, तो असर्शन सही हो गया। The conduction of nerve impulse is faster in chemical synapse. The conduction of nerve impulse is slower in chemical synapse as compared to the electrical synapse. रासायनिक सिनैप्स में तंत्रिका आवेग का चालन तेज होता है, नहीं तंत्रिका आवेग का चालन धीमे होता है। असर्शन सही, रीजन गलत। तो कथन सही है किंतु इसका कारण सही नहीं है। If assertion is true but the reason is false, तो आंसर हो जाएगा हमारा इसमें बी। क्लियर है बच्चों? चलिए क्वेश्चन नंबर 184, which of the following statement is correct regarding the glucagon hormone? Glucagon hormone के संबंध में कौन सा कथन सही है? It has opposite effect that of the insulin. Yes, बिल्कुल सही है, इंसुलिन के बिल्कुल विपरीत कार्य करता है। इंसुलिन यदि ग्लूकोज के अमाउंट को घटा रहा है ब्लड में तो ग्लूकेगॉन ग्लूकोज के अमाउंट को बढ़ाएगा, ठीक। It converts glucose to glycogen, नहीं, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में नहीं बदलता है, ये ग्लाइकोजन को जरूर ग्लूकोज में बदल देता है, तो ये गलत हो गया। It is given to diabetic patient, बिल्कुल नहीं, डायबिटिक पेशेंट को अगर ग्लूकेगॉन दिया तो मर जाएगा बेचारा, है ना, तो ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। It is formed by beta cells of pancreas, गलत, it is formed by alpha cells of pancreas. तो बच्चों हमारा आंसर क्या आ जाएगा इसमें? ए हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। चलिए अब आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 185, Which of the following pair of hormones and their disorders are correctly matched? इनमें से हार्मोन और उसका डिसऑर्डर हमें बताना है कौन सा वाला सही मैच्ड है। पैराथॉर्मोन क्रिटिनिज्म बिल्कुल गलत है, क्रिटिनिज्म जो है वो थायरोक्सिन की डेफिशिएंसी से होता है, थायरोक्सिन से रिकेट्स गलत है ये। इंसुलिन डायबिटीज इंसिपिडस नहीं, डायबिटीज मेलाइटस होगा यहाँ पर। और कॉर्टिकॉइड से एडिसन्स डिसीज, यस बिल्कुल सही है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड की डेफिशिएंसी से एडिसन्स डिसीज होती है। तो 185 का आंसर हो जाएगा डी, ठीक, कॉर्टिकॉइड से एडिसन रोग, डी। चलिए अब आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 186, Which of the following endocrine glands grows to the maximum size at puberty and then diminishes gradually? निम्न में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ यौवनावस्था तक अधिकतम आकार तक बदलती है और फिर धीरे धीरे छोटी होती जाती है? आंसर याद करने की या ढूँढने की जरूरत ही नहीं है, आंसर याद है हमें। क्या आएगा आंसर? थाइमस, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन पेपर है बच्चों, आई होप आप लोग अच्छे मार्क्स स्कोर करोगे इसमें।
Next, a decrease in the level of estrogen and progesterone causes. जब हमारी बॉडी में ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल डिक्रीज हो जाता है तब क्या होता है? ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल अगर डिक्रीज होगा तो एंडोमेट्रियम जो है वो टूटना चालू हो जाएगी, और एंडोमेट्रियम का अगर शेड ऑफ स्टार्ट हो जाता है मतलब नेक्स्ट वाली मेंस्ट्रुएशन साइकिल का फर्स्ट फेज ब्लीडिंग फेज जो है वो आ गया है। ठीक है, देखें अब आंसर कौन सा मैच होगा। Growth and dilation of myometrium, myometrium में वृद्धि और विस्तार बिल्कुल गलत है ये। ग्रोथ ऑफ एंडोमेट्रियम बिल्कुल गलत है। ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन अगर कम हो रहे हैं एंडोमेट्रियम की ग्रोथ थोड़ी होगी, एंडोमेट्रियम की ग्रोथ तो कम होने लग जाएगी। ठीक है, constriction of uterine blood vessel leading to sloughing of endometrium और यूटेराइन एपिथेलियम, गर्भाशय रक्त वाहिकाओं में संकुचन के कारण एंडोमेट्रियम या गर्भाशय उपकला का टूटकर गिरना, यानी कि यहाँ पर हमको एक्सप्लेनेशन दिया जा रहा है about the menstrual phase. Clear है? तो आंसर हो जाएगा हमारा इसमें C. Release of ovum from the ovary, ये गलत हो जाएगा क्योंकि ओवरी से ओवम का रिलीज होना क्या कहलाता है बच्चों? ओव्यूलेशन। तो आंसर आ गया हमारा सी। चलिए क्वेश्चन नंबर 188, which statement is incorrect? कौन सा वाक्य गलत है? The tissues are broadly classified into epithelial, connective, muscular and neural. बिल्कुल सही है, चार प्रकार के टिश्यू होते हैं, उपकला ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशी ऊतक और तंत्रिका ऊतक। ठीक है, epithelial tissue has free surface, उपकला ऊतक में मुक्त सतह होती है, बिल्कुल सही, एक मुक्त सतह होती है। Epithelial tissue provide a covering और lining for some part of the body, उपकला ऊतक शरीर के कुछ भाग के लिए आवरण या स्तर देती है, बिल्कुल सही, कुछ भागों के लिए आवरण या स्तर भी देती है। In epithelial tissue cells are compactly packed, ठीक है, सेल्स कॉम्पैक्टली पैक्ड होते हैं। With more intercellular matrix, with very less intercellular matrix. उपकला ऊतक में कोशिकाएं अधिक अंतरकोशिकीय आधावी के साथ दृढ़तापूर्वक जुड़ी होती है, दृढ़तापूर्वक जुड़ी होती है पर अधिक नहीं, कम इंटरसेल्यूलर मैट्रिक्स के द्वारा दृढ़तापूर्वक जुड़ी हुई होती है। तो आंसर इसमें इनकरेक्ट वाला बताना था, तो इनकरेक्ट वाला स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा इसमें? डी। क्लियर? चलिए अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 189 पर। विच स्टेटमेंट इज करेक्ट? सही वाक्य बताना है। Ciliated epithelium is not found in fallopian tube, डिंब वाहिनी नलिका में पक्ष्माभी उपकला नहीं पाई जाती है, पक्ष्माभी उपकला बिल्कुल पाई जाती है। Squamous epithelium is made of single layer of cell with regular boundaries. शल्की उपकला एकल सतह कोशिकाओं के साथ नियमित सीमाओं से, रेगुलर बाउंड्रीज, रेगुलर बाउंड्रीज नहीं होती, उनमें इरेगुलर बाउंड्रीज प्रेजेंट होती है, है ना।
पीसीटी में स्क्वैमोस एपिथेलियम प्रेजेंट होती है। नो, पीसीटी में ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम प्रेजेंट होती है। ठीक है, Cuboidal epithelium is composed of single layer of cube like cells. घनाकार उपकला में एक स्तरीय घन जैसी कोशिकाओं से बना होता है। यस, ये वाला स्टेटमेंट जो है वो हमारा सही है। क्यूबॉइडल एपिथेलियम जो है वो क्यूब लाइक सेल्स की बनी हुई होती है। ठीक, तो आंसर हो जाएगा इसका D. Next, in frog partially digested food called as chyme is passed from the stomach to. Frog में आंशिक रूप से पचा हुआ भोजन जिसे काइम कहा जाता है वह अमाशय से डिओडिनम में प्रवेश करता है। आ गया हमारा आंसर। स्टमक से कहा जाता है वो, वो जाता है डिओडिनम में। और काइम मतलब क्या होता है? काइम मतलब हम कहते हैं एसिड मिक्स्ड फूड। ठीक है, अम्लीय भोजन जो होता है उसे कहा जाता है काइम। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर 191, which of the following statement is correct regarding the menstruation? Menstruation से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? The menstrual fluid can clot easily? नहीं, क्लॉटिंग नहीं होती मेंस्ट्रुअल फ्लूइड की। The end of the cycle of menstruation is called as menarche. आर्तव चक्र के अंत को मिनार्की कहा जाता है, इसे मेनोपॉज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेनोपॉज। स्टार्टिंग को कहा जाता है menarche. At menopause in the female, there is especially abrupt decrease in gonadotrophic hormones. मादा से रजोनिवृत्ति पर विशेष रूप से गोनाडोट्रोफिक हार्मोन में अचानक कमी आ जाती है, अचानक नहीं आती है, धीरे-धीरे कमी आती है। क्लियर है? फिर in human female menstruation can be deferred by the administration of combination of estrogen and progesterone. मानव मादा में ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन के संयोजक को प्रवेश करने पर आर्तव को स्थगित किया जा सकता है। ठीक है, तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये हमारा सही है। जब हमारी बॉडी में डेलिबरेटली ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन को इंजेक्ट किया जाता है तो सडनली अगर ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल जो है वो बढ़ जाएगा तो हमारा जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है वो कुछ समय के लिए पॉज हो जाता है, रुक जाता है। तो डेट जो है वो मेंस्ट्रुएशन साइकिल की वो डिले हो जाएगी। तो बच्चों इसमें आंसर क्या आ जाएगा हमारा? आंसर हो जाएगा डी। क्लियर है? ठीक, अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 192 पर। मैच द कॉलम। फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन, इसकी लोकेशन हमें दी हुई है एम्पुलोइस्थेमिक जंक्शन, तो निषेचन का हो जाएगा थर्ड वाला। इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन यानी कि ब्लास्टोसिस्ट का पूरी तरीके से एंडोमेट्रियम में धंस जाना, ठीक है, तो इम्प्लांटेशन हो जाएगा हमारा fifth, embedding of blastocyst in the endometrium. तो हमारा आंसर क्या बन सकता है इसमें? ए का थर्ड दो जगह पर, तीन जगह पर दिया हुआ है, बी का फिफ्थ जो है वो दो जगह पर दिया हुआ है, मतलब सी और डी में से कोई एक ऑप्शन हमारा होना चाहिए।
क्लीवेज का ए माइटोटिक डिवीजन हो जाएगा, विदलन समसूत्री विभाजन, तो सी का हो जाएगा 1, ठीक है। मोरुला और ब्लास्टोसिस्ट, ये दो चीजें बची हुई हैं। मोरुला क्या होता है? The embryo which is having 8 to 16 cells, तो एम्ब्रियो विथ 8 टू 16 ब्लास्टोमियर्स हो जाएगा यहाँ पर मोरुला, तो ये हो जाएगा 8 टू 16 कोशिका वाला भ्रूण, यानी कि डी का हो जाएगा हमारा सेकेंड। और ब्लास्टोसिस्ट जो है, the structure formed by continuous division of 8 to 16 blastomere, ये इसलिए हुआ यहाँ पर क्योंकि 8 टू 16 वाले को अगर हम मोरुला कह रहे हैं तो ऐसा ब्लास्टोसिस्ट जो 8 टू 16 में अगर फर्दर डिवीजन होगा तो उसके बाद में क्या बनेगा, 16 टू 32 स्टेज वाली सेल आएगी। तो structure formed by continuous division of 8 to 16 blastomere, 8 to 16 blastomere के निरंतर विभाजन से बनी संरचना, तो यानी कि इसके बाद अगर बनेगी तो नंबर ऑफ सेल्स जो है वो उसमें इंक्रीज हो जाएँगे। तो इसीलिए यहाँ पर ब्लास्टोसिस्ट में क्या आ जाएगा, ऐसा स्ट्रक्चर जो 8 टू 16 ब्लास्टोमियर के डिवीजन के बाद में बना हो। क्लियर? तो बच्चों आंसर इसका हो जाएगा डी। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। The figure given below sectional view of seminiferous tubule. तो यहाँ पर sectional view of seminiferous tubule में हमें बताना है कि ए टू डी में कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जहाँ पर मियोटिक डिवीजन होता है और 4 हेप्लॉइड सेल्स यानी कि स्पर्मेटिड जो है वो प्रोड्यूस होते हैं। तो 4 हेप्लॉइड सेल्स जो है वो किससे प्रोड्यूस होंगे, by the secondary spermatocyte. Secondary spermatocyte जो है वो होगा हमारा बी वाला सेल, क्योंकि ये डायग्राम बिल्कुल हमारी बुक से छप के आया हुआ है। तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट इसमें कौन से वाले सेल्स शो करते हैं, B cells will show the secondary spermatocytes. Clear है? ठीक, चलिए फिर the feature of some structure of male reproductive system is given below. Identify the structure on the basis of the characters which surrounds the primary sex organ of the male reproductive system. नर जनन तंत्र की कुछ संरचनाओं की विशेषताएँ नीचे दिए गई हैं। नर जनन तंत्र के प्राथमिक लैंगिक अंग यानी कि किसकी बात हो रही है यहाँ पर, टेस्टिस की, को घेरने वाली संरचना का पहचान करें। तो टेस्टिस को घेरने वाली जो संरचना होती है यानी कि स्क्रोटम के बारे में हमें पूछा गया है। It's enlarged and is called as glans penis, बिल्कुल नहीं, स्क्रोटम के बारे में पूछा गया है। इसका फूला हुआ सिरा शीर्षमुंड कहलाता है। It travels through the penis and carry semen as well as urine, यहाँ पर यूरिनोजेनाइटल डक्ट के बारे में बताया जा रहा है। यह शीश्न के माध्यम से गति करता है और वीर्य के साथ साथ मूत्र भी ले जाता है, बिल्कुल गलत है। It is responsible for maintaining the low temperature of 2 to 2.5 degree Celsius from the normal temperature. ये शुक्राणुओं के परिपक्वन के लिए सामान्य शरीर के तापमान से 2 से 2.5 डिग्री सेल्सियस ताप को कम बनाए रखने के लिए उत्तरदायी होता है। तो ये किसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है, स्क्रोटम के बारे में। ठीक है, फिर Store sperms prior to ejaculation, बिल्कुल गलत, स्खलन के पूर्व ये शुक्राणुओं का संग्रहण नहीं करता है। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर, जो स्क्रोटम को शो कर रहा है, आंसर हो जाएगा इसमें सी। क्लियर? चले चले अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 195 पर। Choose the correct statement. According to WHO, reproductive health is total well-being in physical, social, emotional, behavioral aspect of reproduction. बिल्कुल सही है ये। India was among the second country. India Bharat का दूसरा देश नहीं, पहला देश है in the world to initiate action plans. A reproductively healthy society has people with physically, functionally normal reproductive organs. एक जननिक स्वास्थ्य समाज में लोगों के जनन अंग शारीरिक व प्रक्रियात्मक रूप से सामान्य होते हैं, ठीक है। Reproductively healthy societies have abnormal sex related emotional and behavioural interactions. Abnormal नहीं, नॉर्मल, ठीक है। जननिक रूप से स्वस्थ समाज में संबंधी सभी पहलुओं में भावनात्मक व व्यवहारिक पारस्परिक क्रियाएं असामान्य होती हैं, सामान्य होती है। तो स्टेटमेंट हमारा सेकंड वाला गलत हो गया और फोर्थ वाला गलत हो गया। इनकरेक्ट हमें पूछा था तो यहाँ पर हम बोले नहीं, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है तो हम बोलेंगे फर्स्ट और थर्ड जो है वो हमारे करेक्ट हैं और सेकंड और फोर्थ जो है वो इनकरेक्ट है। तो आंसर हो जाएगा हमारा करेक्ट स्टेटमेंट के हिसाब से फर्स्ट एंड थर्ड। चलिए क्वेश्चन नंबर 196, select the correct statement. Cocaine is given to the patient after surgery, it stimulates recovery. गलत है, सर्जरी के बाद मरीजों को कोकेन नहीं दिया जाता है। Barbiturates when given to the criminals make them to tell truth. बिल्कुल गलत, जब अपराधियों को बार्बिचुरेट दिया जाता है तब वे सच बोलने लगते हैं, गलत इंफॉर्मेशन है ये। Morphine is given to the persons who have undergone surgery as pain killer. बिल्कुल सही, मॉर्फिन एक प्रकार का स्ट्रॉन्ग एनाल्जेसिक है। स्ट्रॉन्ग एनाल्जेसिक का मतलब होता है जो स्ट्रॉन्ग पेन किलर हो, उसको हम कहते हैं स्ट्रॉन्ग एनाल्जेसिक। तो मॉर्फिन वाला स्टेटमेंट सही। Chewing tobacco lowers the blood pressure, तंबाकू चबाने से ब्लड प्रेशर, रक्तचाप और हृदय गति दोनों बढ़ जाती है। तो सही स्टेटमेंट हो जाएगा हमारा सी, कि मॉर्फिन अक्सर सर्जरी कराने वाले व्यक्तियों को दर्द निवारक के रूप में दी जाती है। Next, which of the following characteristics is correct for Reptilia? Reptilia के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Body covered with dry cornified skin, scales over the body are epidermal, they do not have external ears. सही है ये स्टेटमेंट। शरीर शुष्क श्रृंगित त्वचा से ढका हुआ होता है, शरीर पर एपिडर्मल शल्क होते हैं तथा इनमें बाह्य कर्ण नहीं होता है, बिल्कुल सही।
Body is covered with moist skin, moist skin तो होती नहीं, ड्राई स्किन होती है इनकी। Devoid of scales, ear is represented by tympanum, alimentary canal, urinary and reproductive tract, open into common cloaca. But इस स्टेट, इस पॉइंट की वजह से गलत हो गया कि नम त्वचा। Fresh water animal with bony endoskeleton and air bladder regulate the buoyancy. फिर समुद्री जंतु हैं जिनमें उपास्थिल अंतः कंकाल होता है तथा शरीर प्लेकॉइड शल्क से ढका हुआ होता है। हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट जो है वो रेप्टाइल्स के रेलेवेंट में बच्चों सही है, ठीक है। बाकी सारी इंफॉर्मेशन जो है वो ये दिया हुआ है हमको ऑस्ट्रिक्थिस के बारे में, और ये जो दिया हुआ है ये है कॉन्ड्रिक्थिस के बारे में। तो रेप्टाइल से रिलेटेड फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा हमारा first. In which one of the following the genus name, its two characters and its class phylum are correctly matched? अब देखें जीनस का नाम और किसके साथ में किसके कैरेक्टर्स मैच हो रहे हैं। एस्कैरिस, एस्कैरिस जो है वो बिलोंग करता है, यहाँ लिखा हुआ है एनिलिडा, ये बिलोंग करता है एस्के हेलमिंथ को, तो ये तो पहली गलत हो गया। Salamandra belongs to the Amphibia. Tympanum represents the ear, fertilization is internal नहीं, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगा, ठीक है। टेरोपस स्किन पजेसेस हेयर, मैमेलिया है, विविपैरस है, बिल्कुल सही। Aurelia cnidoblast organ level of organisation नहीं, यहाँ टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा, सीलेंट्रेटा फाइलम सही दिया हुआ है, तो आंसर यहाँ पर हमारा हो जाएगा टेरोपस, ठीक है। तो टेरोपस जो है वो रोम रहि-, रोम सहित त्वचा होती है, विविपैरस होते हैं और ये स्तनधारी है। तो आंसर बच्चों हो जाएगा हमारा सी। क्वेश्चन नंबर 199 एनिमल किंगडम से, एनिमल्स को हमें आइडेंटिफाई करना है, तो ए वाला एनिमल हो जाएगा ऑक्टोपस, बी वाला एनिमल जो है ये हो जाएगा स्टारफिश, और सी वाला जो एनिमल है ये हो जाएगा ऑफ्यूरा। तो ऑक्टोपस, एस्टेरियाज और ऑफ्यूरा, ये हो गया हमारा answer A. Next, in which of the following options the two examples given in the column first and second. अब देखिए जरा कौन कौन से एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिए हुए हैं। Saliva in mouth and tears in eyes, तो saliva in mouth and tears in eyes जो है ये एक टाइप के फ्लूइड्स हैं। तो फ्लूइड्स जो है ये होते हैं फिजियोलॉजिकल बैरियर्स, ठीक। तो ए का हो जाएगा हमारा second. Mucus coating of epithelium, urinogenital tract and HCL in the stomach, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा फिजिकल बैरियर।
ठीक। फिर पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट पीएमएनएल यानी कि डब्ल्यूबीसी और मोनोसाइट्स, ये हो जाएंगे हमारे सेल्यूलर बैरियर्स, ठीक है। फिर anti tetanus and anti snake bite injections, तो ये एक्टिव इम्यूनिटी नहीं होती है, ये यहाँ पर पैसिव इम्यूनिटी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें फाइंड आउट करना था करेक्ट मैच, तो करेक्ट मैच के हिसाब से हो गया पीएमएनएल और leucocyte, PMNL monocytes, these are cellular barriers. तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा सी, पीएमएनएल और मोनोसाइट क्या है, सेल्यूलर बैरियर्स है हमारे। क्लियर है? तो बच्चों ये हो गया हमारा जूलॉजी के पेपर का डिस्कशन। आई होप आप लोगों का पेपर अच्छा गया होगा, आप लोगों ने साथ ही साथ मार्क्स भी कैलकुलेट कर लिए होंगे। अब जो नेक्स्ट पेपर होने वाला है उसकी आप लोग बहुत अच्छी तरीके से प्रिपरेशन करेंगे। Till then good luck.